सभी को मेरा जय गुरु महाराज। मुझे उम्मीद है कि आप लोग गुरु महाराज से संबंधित जो वीडियो में अनूठी जानकारी बताई गई है उसको आपने सुना होगा और महसूस भी किया होगा। एक पहुँचे हुए महापुरुष देह में रहते हैं लेकिन देह में होते नहीं हैं। आज फिर एक ऐसे चमत्कार, एक ऐसी लीला के बारे में हम लोग जानेंगे इस वीडियो में, जो असंभव था उसको संभव बनाने की क्षमता रखते थे हमारे श्रद्धेय श्री महर्षि मेंहीं जी परमहंस जी महाराज। मित्रों, एक बार की बात है, गोड्डा जिले के समीप एक गांव है, बदरिया गांव। उस गांव में संत मत सत्संग का वार्षिक अभी अधिवेशन था। इसी सिलसिले में गुरु महाराज को वहां जाना था। तो गोड्डा से एक व्यक्ति आया था जो कि गुरु महाराज को लेकर के जाता या जाते, लेकिन जो व्यक्ति यहाँ आए थे उन्हीं को भार दिया गया था कि आपको गुरु महाराज के लिए जो खाने पीने की व्यवस्था है उसका बंदोबस्त आपको ही करना है। तो जब वो कुप्पा घाट आए, महर्षि मेंहीं आश्रम, तो उनको मालूम हुआ कि आजकल जो है गुरु महाराज करेला की सब्जी खाते हैं दोनों टाइम, शाम में भी और सुबह में भी, दोपहर में भी, मतलब जब भी वो खाना खाते थे तो उसमें करेला की सब्जी होनी चाहिए। तो इसको ध्यान में रख करके वह व्यक्ति सोचा कि क्यों न इस चीज़ का निदान यहीं भागलपुर में कर लिया जाए। तो वो करेला सब्जी खोजने के लिए निकले भागलपुर के बाजार में, लेकिन खोजते रह गए, खोजते रह गए, कहीं नहीं मिला।
तब ये लोग चल दिए गोड्डा बदरिया गांव, वहाँ पहुँचे। वहाँ पर भी करेला की बहुत खोजबीन हुई, नहीं मिली। तो यह बात गुरु जी के, सॉरी, महर्षि मेंहीं परमहंस जी महाराज के कानों तक गई कि हुजूर इस तरह की समस्या है। तो कुछ समय के बाद महर्षि मेंहीं जी ने वहाँ वहीं के एक व्यक्ति को बुलाया और उनसे कहा कि जो आदमी सब्जी बनाता है, काटता है, उसको बुला कर के लाइए। तो उन्होंने वैसा ही किया, सब्जी काटने वाले को बुलाया और गुरु महाराज उनसे पूछते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है। गुरु महाराज को वो बोलते हैं कि हुजूर मेरा नाम गंगाधर दास है। फिर बोलते हैं गुरु महाराज क्या तुम ही सब्जी काटते हो? जी हुजूर। तो करेला की सब्जी क्यों नहीं बनाते हो? तो गंगाधर जी बोलते हैं हुजूर आजकल करेला नहीं मिलता, इसलिए करेला की सब्जी नहीं बनाता हूँ। तो इतना ही सुनकर के गुरु महाराज बोलते अच्छा ठीक है जाओ। और इसी जगह होता है चमत्कार। थोड़ी देर में वहीं पास के गांव के कोई परिचित व्यक्ति आए और गंगाधर जी से मिले और बोलते हैं कि मैं करेला लेके आया हूँ और गुरुदेव को करेला की सब्जी बना करके परोसा जाए। तो सभी लोग खुश हो गए और रात्रि के भोजन में करेला की सब्जी बने, करेला की सब्जी बनी। और तब से गंगाधर दास जी गंगाधर दास जी नहीं रहे, बल्कि गंगाधर बाबा के नाम से जाने लगे। तो प्यारे लोगों, पहुँचे हुए फकीर महापुरुष संकल्प मात्र से किसी भी वस्तु को प्राप्त कर सकते हैं। और मुझे ज़रूर बताएंगे आप सभी लोग कि ये सीरीज आपको कैसी लगती है। आज के लिए बस इतना ही। सभी को मेरा जय गुरु महाराज।